हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त एजाज शाह। फ्रेंड्स, बात करेंगे shiba inu coin पर, इसकी प्राइस को देखने समझने की कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट जो कुछ वीक्स हैं उनके अंदर shiba inu coin का प्राइस कहां तक जा सकता है। इसके साथ साथ Crypto मार्केट को भी थोड़ा देखने समझने की कोशिश करेंगे कि ओवरऑल Crypto करेंसी मार्केट के अंदर किस तरह का ट्रेंड जो है वो चलने वाला है, क्योंकि जस्ट shiba inu को बाकी सारी Crypto मार्केट से अलग करके हम यहाँ पर देख नहीं सकते, समझ भी नहीं सकते, तो कलेक्टिवली हमें देखना समझना होगा। नो डाउट कि shiba inu coin से ज्यादा लव जो है वो हम किसी हद तक जरूर करते होंगे। हमारे वॉलेट्स के अंदर बहुत ज्यादा ये टोकन पड़े हुए हैं, हमारी कम्युनिटी के अंदर बहुत ज्यादा दोस्त जो है वो shiba inu coin के मतलब होल्डर्स हैं, उससे लव करने वाले हैं। That's why मुझे भी उसको ज्यादा से ज्यादा कंसीडर करना पड़ता है। बहुत सारे दोस्तों के ऐसे कमेंट भी मैंने यहाँ पर पढ़े थे कि आप पाई और shiba inu के पीछे ही पड़ गए हो। तो बात यह है कि मतलब आप जब तक देखते रहेंगे मैं वीडियोस यहाँ पर बनाता रहूंगा। आपने जब से बिटकॉइन की डिमांड करना शुरू कर दी तो ज्यादा वीडियोस जो है वो बिटकॉइन पर आना शुरू हो जाएंगी। अगर आपने किसी और टॉपिक को ज्यादा जो है वो चूज करना शुरू कर दिया तो मेरा भी वही टॉपिक होगा। हम आपके पीछे चला करते हैं, दोस्तों के पीछे चला करते हैं। अच्छा, यहां पर आप अपनी स्क्रीन पर दोस्तों देख सकते हैं कि जो shiba inu के बारे में प्रेडिक्शंस हैं वो मैं आपको बताने वाला हूं। Shiba Inu how high will Shib surge in November 2024। तो एक्चुअली ये प्रेडिक्शन जो है वो इसको हम समझने की यहां पर कोशिश करने वाले हैं कि नवंबर 2024 के अंदर कहां तक shiba inu coin का प्राइस एक्चुअली जा सकता है, क्या गुड न्यूज है, क्या बैड एंड सैड न्यूज यहां पर हमारे लिए हो सकती है। लेकिन एक छोटी सी रिक्वेस्ट उससे पहले आपके साथ मैंने यहां पर जरूर कर देनी है दोस्तों कि वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी आप मत भूला करें। बहुत सारे दोस्त ये चीज भूल जाते हैं, वीडियो भी देखते हैं, कमेंट भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, कंटिन्यू मेरी हर एक वीडियो देखते हैं, लेकिन चैनल को Subscribe करना भूल जाते हैं, तो आपने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। अच्छा, यहां पर जो सीन चल रहा है दोस्तों फिलहाल ये हुआ है कि shiba inu coin ने रिप्लेस कर दिया है कॉइन मार्केट कैप पर या कॉइन गेको पर, मार्केट कैप को लेकर, मतलब उसको जब हम यहां पर कंसीडर करें, ठीक है, उस हिसाब से ट्वेल्थ नंबर जो है वो सिक्योर कर लिया है shiba inu coin ने और एवीएक्स को जो है वो पीछे छोड़ दिया है। अपनी एक और वीडियो के अंदर मैंने दोस्तों को यह भी बताया था कि एवीएक्स कॉइन जो है उसके वेस्टिंग कॉइन जो है वो मार्केट के अंदर आने वाले हैं, ठीक है। मेरा ख्याल है कि कुछ मिलियंस के यहाँ पर 28 मिलियन एंड समथिंग के कॉइन्स जो है वो मार्केट के अंदर आने वाले हैं, ठीक है। तो आपको एवीएक्स को लेकर भी इस हिसाब से प्रिपेयर रहना चाहिए। अगर आपके वैलेट के अंदर हैं तो आप ये मतलब थोड़ा जहन बना लें कि इस चीज की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा दोस्तों यहां पर है कि किसी भी वक्त एवीएक्स का जो प्राइस है वो और भी डिप यहाँ पर मार सकता है। वैसे मतलब अगर हम इसका टारगेट देखें, सपोर्ट लाइन देखें तो 23 डॉलर पर ऑलरेडी जो है वो एवीएक्स का प्राइस चल रहा है और अच्छा खासा डिप के अंदर ये चल रहा है। अदरवाइज हम ये देखते थे कि सोलाना के साथ इसका अच्छा कंपटीशन था, लेकिन सोलाना कहीं आगे निकल चुका है अब और एवीएक्स जो है वो बहुत पीछे है। तो कहां तक लोकल सपोर्ट जो है वो इसकी हो सकती है एवीएक्स की दोस्तों, वो है ट्वेंटी डॉलर। ये भी आप यहां पर जरूर अपने मन में बिठा लीजिएगा। अगर आपके वैलेट्स के अंदर एवीएक्स कॉइन्स पड़े हुए हैं तो आप उनके बारे में डिसीजन ले लें कि आपको एक्चुअली करना क्या है, ठीक है। तो यहां पर ये तो इन्होंने कर दिया है, लेकिन ओवरऑल जो shiba inu coin है उसकी प्रोग्रेस ओवरऑल कुछ ज्यादा अच्छी पिछले मंथ में नहीं रही, ठीक है। इससे पहले 2024 के अंदर ही हमने देखा था कि एक अच्छी प्रोग्रेस जो है वो shiba inu coin ने दोस्तों यहां पर दिखाई थी। अब वो प्रोग्रेस थोड़ा घटते हुए नजर आ रही है। इससे पहले भी हमने देखा है कि चार्ट्स के अंदर मतलब अच्छा खासा प्राइस जो है वो ऊपर चला गया, लेकिन उसके बाद वंस अगेन प्राइस जो है वो डाउन आना शुरू हो जाता है। तो यहां पर वंस अगेन ऐसा ही होता हुआ नजर आ रहा है। लेकिन एक सर्वे दोस्तों कॉइन मार्केट कैप की तरफ से यहां पर किया गया है, उसके अंदर अभी भी 88% जो होल्डर्स हैं या Shib आर्मी के लोग हैं वो यही समझते हैं कि shiba inu coin का प्राइस जो वो अच्छा खासा नवंबर के अंदर भी ऊपर जा सकता है, ठीक है। ओनली 12% जो है वो इस चीज की मुखालिफत करते हैं कि हाँ ठीक है भैया, हम मानने के लिए तैयार है, प्राइस डाउन जा सकता है। लेकिन एक बहुत बड़ी कम्युनिटी जो है वो 88%, ठीक है, तकरीबन तैंतालीस हजार छह सौ इकसठ वोट टोटल यहां पर पड़े हैं, जो कि जिसका मतलब 88% ये कह रहा है कि उसका प्राइस जो है वो shiba inu coin का ऊपर जाने वाला है। यहां पर आप देख सकते हैं कि आपको 88% जो है वो यहां पर लोग बुलिश मिलते हैं, 12% ओनली डाउन या बेरिश आपको जो है वो यहां पर मिलते हैं, ठीक है। तो किस तरह से बाकी प्लेटफॉर्म्स इसकी प्रेडिक्शन कर रहे हैं कि कौन सी मतलब रेंज के अंदर प्राइस जा सकता है shiba inu coin का नवंबर 2024 के अंदर, तो आप देख सकते हैं कि मिनिमम जो प्राइस इसका बताया जा रहा है, अगर गिर जाता है प्राइस तो वो भी 0.4 टाइम 01562 है नवंबर 2024। एवरेज प्राइस जो है वो 0.4 टाइम 02067 फॉर एग्जांपल, ठीक है, ये बताया जा रहा है, मतलब इसी के आसपास चल रहा है रेंज और फिर मिनिमम प्राइस। लेकिन अगर मैक्सिमाइज कर दें इसको हम और यहां पर हमें कुछ अच्छी बुलिश न्यूज मिलना शुरू हो जाती है, तो क्या हो सकता है दोस्तों, एक्चुअली 0.4 टाइम 03539 तक पॉसिबली प्राइस जा सकता है। तो हमें क्या जहन में यहां पर रखना है दोस्तों ये चीज कि अगर प्राइस ऊपर चला जाता है तो आपने इस प्राइस पर जाकर सेल आउट कर देना है, ठीक है, और फिर वेट करें। अगर आप वंस अगेन यहां पर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो दोबारा ये मौका आपको यहां पर मिलेगा कि आप इन्वेस्टमेंट करें और प्रॉफिट्स बनाएं अपने। लेकिन ये एक रेंज होगी जहां पर आपको सेल कर देने चाहिए। लेकिन वैसे ही अगर आप ट्रेडर वगैरह नहीं है, होल्डर ही है, तो आप वेट करें, जितना आप ज्यादा से ज्यादा एक मैक्सिमम प्रॉफिट बनाने की कोशिश करते हैं, कर सकते हैं, बियर कर सकते हैं अपने Losses वगैरह, तो फिर वो डिपेंड आप पर कर रहा होगा। आप यहां पर देख सकते हैं कि November has historically been bearish for the meme coin. Data from Crypto Rank highlighted that The average price change of Shiba Inu is negative 13.6 assets, however, saw a 6% surge last year 2023. ठीक है, तो 23 के अंदर ये 6% सर्ज जो है वो ओनली आया था, लेकिन 13.6% जो है इसकी प्राइस के अंदर एक डाउन ट्रेंड नजर आया। In addition in 2022 and 1 Shiba Inu recorded a 24% and 29% drop respectively. तो नवंबर 2021 एंड नवंबर 2022, अब मुझे तो अच्छे से ये दोनों ईयर्स जो वो याद है। अक्टूबर 2024 के अंदर दोस्तों बहुत ज्यादा प्राइस जो वो shiba inu coin का बढ़ गया था। तो नवंबर में तो जो है वो 24% प्राइस का डाउन आना कोई बहुत बड़ी बात उस वक्त नहीं थी, क्योंकि राउंड अबाउट 1000% एक्चुअली प्राइस जो वो उस वक्त बढ़ गया था। ठीक है, वहां से 24% अगर नेक्स्ट मंथ में डाउन आ गया तो हम सब ऑप्टिमिस्टिक थे उस वक्त, लगता ऐसा नहीं था कि यहां पर एक जो बेरिश ट्रेंड बाकायदा तौर पर शुरू हो चुका है, लेकिन वो हो चुका था जिसको हम सही से समझ नहीं पाए। नॉट ओनली मी, लेकिन कोई भी जो ट्रेडर उस वक्त समझ नहीं पाया था। ज्यादा से ज्यादा उसको समझने की कोशिश भी कर रहे थे, लेकिन चीज यही थी कि नहीं समझ पाए और एक बेरिश ट्रेंड शुरू हो चुका था। बीटीसी की प्राइस को हमने उस वक्त देखा कि बीटीसी की प्राइस नवंबर 2021 के अंदर जाकर जो है वो दोस्तों 69,000 डॉलर पर उसने हाई बनाया था। उसके बाद डाउन से डाउन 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 आना शुरू हुई और फिर पंद्रह चौदह पंद्रह हजार डॉलर पर जाकर उसने जो है वो ब्रेक किया। तो इस तरह से ये सारी चीजें यहां पर होती रही। Shiba Inu coin को लेकर दोस्तों ये है कि Shiba Inu के अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट जो है वो एवरेज इस वक्त रहनी चाहिए। यहां पर आप ट्रेड करके प्रॉफिट्स अपने मैक्सिमाइज करने की अगर कोशिश करें तो ज्यादा बेहतर आपके लिए हो सकता है। क्रिप्टो करेंसी मार्केट का जो ओवरऑल मूड चल रहा है दोस्तों, मैंने आपको शुरू में कहा था कि यहां पर डिस्कस इस चीज को भी जरूर करेंगे। तो ओवरऑल क्रिप्टो मार्केट के अंदर भी जो चीजें चल रही हैं वो कुछ ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक अभी तक नहीं है। यूएस के इलेक्शन का इंतजार है, वहां पर क्या होता है, अगर ट्रंप हार जाते हैं तो एक बहुत बड़ा क्रैश यहां पर शुरू हो सकता है, इसको भी यहां पर जरूर कंसीडर करना चाहिए। बिटकॉइन को जिस तरह से बिहेव करना चाहिए था आफ्टर हाल्विंग, उस तरह से अभी तक नहीं किया, इसको हमें एडमिट करना होगा। तो इसके पीछे रीजंस क्या है? एक तो अरब इजराइल जो वार चल रही है या इजराइल एंड ईरान जो वार चल रही है, उसके एक बहुत बड़े असरात हमें मार्केट के अंदर नजर आते हैं। पैसा जो वो गोल्ड की तरफ ज्यादा जा रहा है, गोल्ड के प्राइसेस जो वो बहुत ज्यादा ऊपर जा रहे हैं। दूसरी तरफ रशिया एंड यूक्रेन जो वो यहाँ पर लगे हुए हैं। तो जो कंडीशन है ओवरऑल दुनिया की वो कुछ इस तरह की चल रही है कि बिटकॉइन भी सांस नहीं ले पा रहा। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।